Supertet की बेहतरीन तैयारी करने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा channel Exam Dose.
Hello guys, welcome back to our learning channel Exam Dose और मैं हूं नितेश। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो भी इतिहास से है और आज हम देखेंगे मौर्य काल का पार्ट टू। दोस्तों, मौर्य काल के पार्ट वन के बारे में मैंने आपको बताया था, कुछ क्वेश्चंस आपसे किए थे और आज हम देखेंगे उसी का पार्ट टू। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। तो आज का पहला क्वेश्चन, कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षत्रियों का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में है? शिलालेख एक, शिलालेख दो, और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, शिलालेख तेरह। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आए थे? ये क्वेश्चन मैंने आपसे एक बार और पूछ चुका है। अशोक, हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त मौर्य या हेमू? और सही आंसर होगा option number C, Chandragupta Maurya. आगे देखते हैं, अशोक ने दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में कलिंग को जीतने के बाद क्या किया? ऑप्शन आपके सामने है। अपने राज्य की सीमा बढ़ाई, विश्व विजय के लिए निकल पड़ा, भारी रक्तपात देकर युद्ध की नीति को सदा के लिए त्याग कर दिया, या ऊपर में से कोई नहीं। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, भारी रक्तपात देखकर युद्ध की नीति को सदा के लिए त्याग दिया और बौद्ध धर्म अपना लिया। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य के लिए वृषल या निम्न कुल शब्द का प्रयोग किया गया है? ब्राह्मण साहित्य, जैन साहित्य, मुद्रा राक्षस या बौद्ध ग्रंथ? और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मुद्रा राक्षस। आगे देखते हैं, अशोक के जो शिलालेख संगम राज्य के बारे में हमें बताते हैं उनमें शामिल है। ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पे हैं।
और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दूसरा और तेरहवां। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से किस राज्यादेश में अशोक के व्यक्तिगत नाम अशोक का उल्लेख मिलता है? कालसी, रुमनंदेई, विशिष्ट कलिंग राज्यादेश या मास्की। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मास्की। श्रीनगर की स्थापना किस मौर्य शासक ने की? अशोक, बिंदुसार, चंद्रगुप्त या दशरथ। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अशोक ने। आगे देखते हैं, किस ग्रंथ में शूद्रों के लिए आर्य शब्द का प्रयोग हुआ है? अर्थशास्त्र, मुद्रा राक्षस, अष्टाध्यायी या बृहत कथा मंजरी। सोचिए सोचिए। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थशास्त्र। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अशोक ने अपने राज्याभिषेक के चौथे वर्ष में निग्रोध के प्रभाव से प्रभावित होकर किससे बौद्ध धर्म की दीक्षा ली? नागार्जुन, निग्रोध, उपगुप्त या इनमें से कोई नहीं। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उपगुप्त से ली। आगे बढ़ते हैं। किसने पाटलिपुत्र को पोलीब्रोथा कहा? ये क्वेश्चन मैंने एक बार अभी और आपसे पूछा था कुछ दिन पहले। ऑप्शन है मेगास्थनीज, स्ट्रेबो, प्लूटार्क या एरियन। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मेगास्थनीज। अगला क्वेश्चन देखेंगे। मौर्य काल में एग्रोनोमाई किसे कहा जाता था? भवन निर्माण अधिकारी को, सड़क निर्माण अधिकारी को, कृषि विभाग का अधिकारी या मापतौल का अधिकारी। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सड़क निर्माण का अधिकारी। अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में गुप्तचर गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? गूढ़ पुरुष, गुप्तचर, संस्था एवं संचार या खोजी। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गूढ़ पुरुष।
आगे बढ़ते हैं। किस महीने से मौर्यों का राजकोषीय वर्ष आरंभ होता था? फागुन, आषाढ़, ज्येष्ठ या पूस माघ? और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आषाढ़ यानी जुलाई से। अगला क्वेश्चन, अशोक के बारे में जानने के लिए सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है? ऑप्शन है आहत मुद्रा, शिलालेख, यूनानी लेख या बौद्ध साहित्य। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, शिलालेख। अगला क्वेश्चन है, अशोक के काल में कौन सी लिपि दक्षिण भारत में प्रवर्तित हुई थी? ब्राह्मी, अरमाई, खरोष्ठी या यूनानी? और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ब्राह्मी। अगला क्वेश्चन है, अशोक का अभिलेख भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर भी पाया जाता है। निम्नलिखित में से किस देश में यह पाया गया है? अफगानिस्तान, चीन, बर्मा या नेपाल? और इस जैसे कि कुछ दिन पहले भी ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अफगानिस्तान। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। जो हमारे नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा जिससे आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और बने रहिए हमारे चैनल में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय लिखने की कला नहीं जानते, यह किसकी उक्ति है? कौटिल्य, प्लिनी, प्लूटार्क या मेगास्थनीज? और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मेगास्थनीज। अगला क्वेश्चन है, किस मौर्य सम्राट ने एक विदेशी राजा सीरिया के एंटीकस एक से अंजीर, शराब और दार्शनिक को भारत भेजने का आग्रह किया था? चंद्रगुप्त, बिंदुसार, अशोक, कुणाल। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बिंदुसार ने। आगे देखते हैं, अशोक द्वारा कलिंग पर चढ़ाई की जानकारी के लिए कौन सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है? महावंश, दिव्यावदान, तेरहवां बृहद शिलालेख या सातवां स्तंभ अभिलेख? और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तेरहवां बृहद शिलालेख। अगला क्वेश्चन है, बिंदुसार की मृत्यु के समय अशोक किस प्रांत का गवर्नर था? उज्जैन, तक्षशिला, सुवर्णगिरी या तोसली?
और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, उज्जैन। किस शिलालेख में अशोक की यह घोषणा अंकित है कि किसी भी समय चाहे मैं खाता रहूं या रानी के साथ विश्राम करता रहूं या मैं अपने अंतशाला में रहूं, मैं जहां भी रहूं मेरे महामात्य मुझे सर्वाधिक मुझे सार्वजनिक कार्य के लिए संपर्क कर सकते हैं। दूसरे, चौथे, पांचवें या छठे। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, छठवें शिलालेख में। आगे बढ़ते हैं। मौर्य काल में सीता के से तात्पर्य है एक देवी, एक धार्मिक संप्रदाय, राजकीय भूमि से प्राप्त आय या ऊसर भूमि। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, राजकीय भूमि से प्राप्त आय। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में मौर्य कला का सबसे अच्छा नमूना कौन है? स्तंभ, स्तूप, गुफा निर्माण या चैत्य। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, स्तंभ। अगला क्वेश्चन है, कहां से प्राप्त अभिलेखों से मौर्य काल में अकाल, सूखा जैसे देवी प्रकोप के समय राज्य द्वारा राहत कार्य किए जाने का विवरण मिलता है? महास्थान बांग्लादेश, सोहगौरा मस्की, महास्थान कालसी या भाबरू सारनाथ। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, महास्थान बांग्लादेश या सोहगौरा उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, अशोक ने श्रीलंका में बौद्ध धर्म का प्रचार हेतु किसे भेजा? महेंद्र, संघमित्रा या ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों या महारक्षित। और सही आंसर होगा option number C, option number A और ऑप्शन नंबर बी दोनों, यानी महेंद्र और संघमित्रा दोनों। और ये रहा हमारा आज का आखिरी सवाल, कौटिल्य द्वारा रक्षित अर्थशास्त्र कितने अधिकरणों में विभाजित है? ग्यारह, बारह, चौदह, पंद्रह। और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, पंद्रह। तो दोस्तों ये था मौर्य काल के बारे में पार्ट टू का एक छोटा सा मॉक टेस्ट। और अब यह रहा आज के लिए आपका सवाल, श्रीनगर की स्थापना किस मौर्य शासक ने की थी? आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जाके देना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, कल हम आएंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।